पवन सिंह के छोटे भाई और उनके टीम मेंबर विशाल सिंह कह रहे हैं कि मैंने खेसारी लाल यादव का एक इंटरव्यू देखा था जिसमें वो खुद को सलमान खान बता रहे थे और पवन भैया को कुमार सानू बता रहे थे। लेकिन मैं खेसारी लाल यादव को बता दूं कि पवन सिंह, कुमार सानू, सलमान खान, शाहरुख खान, पवन सिंह सब हैं, खेसारी लाल यादव कुछ नहीं है। विशाल सिंह कहते हैं कि गूगल से भी पूछिएगा कि भोजपुरी का सलमान खान कौन है तो वो भी बता देगा कि भोजपुरी का सलमान खान, किंग खान, पवन सिंह। इतना ही नहीं, विशाल सिंह कह रहे हैं कि खेसारी को ढंग से गाना गाने भी नहीं आता है और वो खुद को सलमान खान कहते हैं, जबकि उनको उनके अंदर अगर कुछ है तो वह उनकी बॉडी और उनको सिर्फ डांस करने आता है। इसके अलावा खेसारी के पास कुछ नहीं है। विशाल सिंह कह रहे हैं कि खेसारी लाल यादव को बोलने तक नहीं आता है और ना ही खेसारी की टीम के किसी भी एक इंसान को ढंग से बातचीत करने आता है। पवन सिंह के भाई कह रहे हैं कि खेसारी लाल यादव और उनकी टीम के सारे लोगों की बातचीत बहुत बेतुकी होती है, उनकी बातों का कोई लॉजिक नहीं होता है, वो क्या बोल रहे होते हैं उनको खुद भी नहीं पता होता है, लेकिन दूसरों को जलील करने के लिए, दूसरों का मजाक उड़ाने के लिए वो कुछ भी बोल जाते हैं जो उन्हीं लोगों पर भारी पड़ जाता है। लेकिन आप पवन भैया का कोई भी पुराना वीडियो उठाकर देख लीजिए, पवन भैया जो भी बोलते हैं सोच समझ कर बोलते हैं, दिमाग से बोलते हैं, नाप तौल कर बोलते हैं, वो कुछ भी ऐसा नहीं बोलते हैं जिसको बोलने के बाद उनको उनको या उनके टीम के किसी भी व्यक्ति को पछतावा होता है। और तो और पवन भैया की बोली हुई सारी बातें उनके दर्शक, उनके फैंस को काफी पसंद आती है, उनके सारे बयान डायलॉग्स की तरह वायरल होने लगते हैं। लेकिन खेसारी लाल यादव बिना सोचे समझे कुछ भी बोल जाते हैं, इसका खामियाजा उन्हें और उनकी टीम को भुगतना भी पड़ता है। बाकी बनारस वाली मीटिंग के बाद विशाल सिंह पहली बार मीडिया में आकर इंटरव्यू दिए हैं, तो चलिए हम आपको आगे की वीडियो में बताते हैं कि विशाल सिंह ने खेसारी लाल यादव और उनकी टीम के लोगों को लेकर फिर से क्या कुछ कहा है। लेकिन इससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। बनारस वाले मीटअप के बाद विशाल सिंह और खेसारी लाल यादव की तरफ से या उनकी टीम की तरफ से इस मुद्दे पर कोई किसी का बयान अभी तक सामने नहीं आता है। खेसारी के लोग भी उस विवाद के बाद से चुप्पी साध लिए हैं। बात बात पर पोस्ट करने वाले खेसारी के राइटर अखिलेश कश्यप अब लाइन पर आ चुके हैं, एकदम शांत हो चुके हैं। खेसारी भी उसके बाद कई बार लाइव आते हैं, लेकिन विवादों पर एक शब्द नहीं बोलते हैं। यानी विवाद होने के बाद दोनों स्टार इन दिनों अपने अपने काम पर लगे हुए हैं। पवन सिंह को हर बार छोटी छोटी बात पर विवाद के लिए उकसाने वाले खेसारी सारी चीजों से अनजान बने हुए हैं, लेकिन यूट्यूबर अभी भी चाहते हैं कि खेसारी पवन के लोग फिर से कुछ न कुछ ऐसा बोल जाएं कि शांत हो चुकी विवाद फिर से बढ़ जाए। खैर, बनारस से पटना आने के बाद विशाल सिंह एक यूट्यूबर को इंटरव्यू देते हैं। इंटरव्यू के दौरान जब यूट्यूबर ने विशाल सिंह से पूछा कि बनारस वाली मीटिंग की शुरुआत कैसे हुई, तो विशाल सिंह ने कहा कि इसकी कोई शुरुआत नहीं हुई थी, कोई प्लानिंग नहीं हुई थी, बल्कि खेसारी लाल यादव की टीम के लोग सोशल मीडिया पर लाइव आकर पवन सिंह को लेकर कुछ बोले थे। उसके बाद मैंने भी एक वीडियो बनाकर उनको रोस्ट किया था, उनका मजाक उड़ाया था, लेकिन वो लोग मेरे रोस्ट को अपने ईगो पर ले लेते हैं और जब वो दोबारा लाइव आते हैं तो कुछ लोगों के साथ एक कमरे में बैठकर लाइव आते हैं और अपने लाइव में मुझे माँ बहन की गाली देने लगते हैं, जो कि मेरे बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। उसके बाद मैं वीडियो बनाता हूँ और कहता हूँ कि अगर तुम लोग को लाइव आकर गाली गलौज करना है, एक दूसरे की माँ बहन को गाली देना है, मुझे जलील करना है, तो इससे अच्छा है कि आप सामने से आकर बातचीत कर लीजिए, मिल लीजिए।
इस बात को भी वो लोग चैलेंज की तरह लेते हैं और मेरे Instagram पर अपना लोकेशन भेजते हैं। लोकेशन देखने के बाद मैंने उसी वक्त की सबसे पहली फ्लाइट की टिकट कटाई। उसके बाद मैं बनारस के लिए निकल जाता हूँ। मेरी फ्लाइट किसी कारण से देर हो जाती है और मैं बनारस लेट पहुंचता हूँ। मेरी मुलाकात खेसारी लाल यादव के मैनेजर विवेक सिंह से नहीं हो पाती है। वो बनारस से बाहर निकल जाते हैं, लेकिन मैं विवेक सिंह को बनारस पहुंचते फ़ोन करता हूँ और हमारी बातचीत होती है। उसके बाद विवेक सिंह अपनी सारी गलतियों के लिए मुझसे माफ़ी मांगते हैं और मुंबई में मिलने की बात करते हैं। उसके बाद यूट्यूबर विशाल सिंह से बिना नाम लिए पूछता है कि आपको लेकर खेसारी के यूट्यूबर हमेशा कहते हैं कि आप पवन सिंह के कुछ नहीं लगते हैं, फिर भी आप उछलते हैं, आपको पवन सिंह का स्पॉट बॉय बताया जाता है, उसको लेकर आप क्या कहेंगे? इतना सुनते ही विशाल सिंह समझ जाते हैं कि यूट्यूबर खेसारी के यूट्यूबर महेश पांडे की बात कर रहा था। उसके बाद विशाल सिंह कहते हैं कि पहली बात तो ये कि वो खेसारी का यूट्यूबर नहीं है, बल्कि इन लोगों ने पैसा देकर उसको हायर किया अपने पक्ष में बोलने के लिए, इसलिए वो खेसारी पर न्यूज बनाकर पैसा कमाता है। विशाल सिंह कहते हैं कि मैं महेश पांडे की बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं करता हूं और ना ही मैं उसके बारे में किसी से बातचीत करना चाहता हूं, क्योंकि मैंने उसके बारे में जब भी बात किया है तब वो टीआरपी में चला है, वो मेरे ऊपर वीडियो बनाकर खूब पैसा कमाया है। विशाल सिंह कहते हैं कि महेश पांडे के बयान, उसके धमकी, उसकी वीडियो से मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता है, बल्कि मैं उसको आज भी खुला चैलेंज देता हूं कि वो मुझे जहां दिखेगा मैं उसको वहीं मारूंगा और मारने से पहले पवन भैया से ना पूछूंगा और ना ही पवन भैया को बताऊंगा, बस वो जहां मिल जाएगा मैं महेश पांडे को सीधा मारना शुरू करूंगा और वीडियो भी बनाऊंगा। बाकी अब देखना होगा कि विशाल सिंह के इस इंटरव्यू के जवाब में खेसारी और उनके लोगों का या महेश पांडे का क्या कुछ रिएक्शन आता है। बाकी इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।